हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to connect Redux with our React application. जी हाँ गाइस, फाइनली वो घड़ी आ गई है जहाँ पे तब से पिछले दो तीन दिन से हम क्या कर रहे थे, हम गाइस हमारा पूरा का पूरा है ना फोकस था हमारे स्टोर डॉट जेएस फाइल में टास्क को क्रिएट करना, बेसिकली रिड्यूसर फंक्शन क्रिएट करना, फिर स्टोर क्रिएट करना, फिर एक्शंस क्रिएट करना, इनिशियल स्टेट देखना, फिर एक्शन क्रिएटर्स की मदद से सब करके सब एकदम रेडी है भाई, हम तो रेडी है, बस अब हमें कनेक्ट कर लो React के साथ, ठीक है। तो फाइनली वो आज इस वीडियो में कवर होने वाला है, बट उससे पहले फिर से थोड़ा सा थ्योरी ताकि आपकी लाइफ और ईजी हो जाए। देखो, टू यूज Redux है ना, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, in your React application we need to connect Redux store and action to the React components, ठीक है। Redux store को एंड then actions को हमें React component के साथ कनेक्ट करना पड़ता है, बट कैसे? So this allows the component to access the global state and dispatch actions. तो इससे होगा ये कि हमारा जो, अ, React एप्लीकेशन में जितने भी कंपोनेंट्स है, Redux का जो स्टोर है उसका, अ, डेटा को वो एक्सेस कर पाएंगे एंड then जो भी एक्शंस हो उसको वो डिस्पैच कर पाएंगे। लेकिन अभी भी क्वेश्चन ये भाई करे तो करे कैसे, कैसे करेंगे, समझ रहे हो? तो मैं आपको बताता हूँ। नाउ अगेन Redux को React के साथ, अ, गाइस कनेक्ट करने के लिए we need one more package and that is your React Redux. अभी तक हमने खाली Redux को इंस्टॉल किया था, बट अब हमें एक और न्यू पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है React Redux। एंड then इसके अंदर guys we need, uh, we have a provider component. उस Provider component की मदद से हमें हमारा React एप्लीकेशन को रैप करना है and we have one value, basically एक प्रॉप्स है उसके अंदर स्टोर, उसके अंदर एक्चुअल Redux का जो स्टोर है वो हमें पास करना है, दैट्स इट। एंड हमारा जो, अ, React एप्लीकेशन है Redux के साथ कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सो अब बिना किसी देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले let's install this particular package. तो हम यहाँ चलते हैं। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, अ, React Redux हमें पैकेज मिल चुका है। The recommended way to start new apps with React and Redux is by, ऐसा वैसा रहने दो, बट आप इसको <laughs> कॉपी करो, अपने एप्लीकेशन पे आइए। So here again we are a parcel. देखो हम already N P M install Redux कर ही चुके थे। यहाँ पे अब आप इसको भी N P M install React Redux कीजिए एंड देन एंटर हिट कर दीजिए। So once all right perfect, ये भी मेरा लाइक वंस बोलने ही वाला था, हो गया इतनी जल्दी, इतनी फास्ट। मैं आपको जल्दी से पैकेज डॉट जेसन फाइल दिखाना चाहूँगा। So here we have a React, React DOM, React Redux and then Redux, ठीक है। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि कैसे आप वर्जन 19 को अपडेट कर सकते हो with the help of release candidate. तो वो वीडियो को अभी तक चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपका वर्जन 19 के साथ ये काम करेगा। बट फिलहाल अभी हमें React वर्जन 19 से ज़्यादा Redux से मतलब है, इसलिए मैं कुछ वहाँ पे जा नहीं रहा हूँ। सो, uh, मैं चलता हूँ मेरे मेन डॉट जेएसएक्स फाइल पे। जैसे कि मैंने आपसे कहा था we have a provider component, so import है ना, let's go with the provider. All right, provider, एक सेकेंड मिल नहीं रहा है Provider यहाँ पे, Provider ठीक है, कोई बात नहीं है। From our React एंड then Redux, ठीक है। अब ये जो Provider component है कॉपी कीजिए, सिंपल पेस्ट एंड then इस तरीके से, ठीक है। इसको हटाओ, यहाँ पे रखो, दिस इज इट, ठीक है। अब ये जो हुआ, राइट, Provider तो आपने रख दिया, बट ये एक प्रॉप्स एक्सपेक्ट कर रहा है एंड दैट इज स्टोर। अब इस, देखो ये तो एक प्रॉप्स है जो Provider के अंदर हमें मिलती है, बट इसकी जो वैल्यू है वो क्या है, वो होनी चाहिए ये कि हमने जो स्टोर बनाई है वो मुझे अब यहाँ पे पास करना पड़ेगा, ताकि हमारे React App, देखो ना हमारे ऐप, ये बेसिकली हमारे React एप्लीकेशन है, तो जितने भी अब React के अंदर हमारे कंपोनेंट्स, फाइल्स, पेजेस जो भी होगा वो हमारे इस स्टोर की वैल्यू या जो भी डेटा है उसको अब वो एक्सेस कर सकेंगे, ठीक है। तो इसलिए हमने जो स्टोर क्रिएट की थी, या this is our store by the way, ठीक है, ये हमारी स्टोर है। अब इसको आपको वहाँ पे एक्सेस करना है, तो उसके लिए मुझे इसको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। सो, ध्यान रखिए we need to now add this export keyword in the beginning, ठीक है। तो अब इससे होगा ये कि मैं यहाँ पे आऊँगा, तो मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ स्टोर, सो देखो अब यहाँ पे मुझे ऑटोमेटिक सजेशन आ गया है, so import store from our store dot J S X file and this is it. So yeah guys, ये है तरीका जिससे अब आपका जो Redux है React एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। अब हमारे ये React के जो एप्लीकेशन है स्टोर्स के, बेसिकली हमारे स्टोर का जो डेटा उसको कैसे एक्सेस कर सकेंगे, आ, कैसे एक्शंस को डिस्पैच कर सकेंगे, वो मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अब जब हम React एप्लीकेशन पे आ ही चुके हैं तो क्यों ना हम ये वाला जो हमारा लुक है उसको क्रिएट करें, राइट। तो उसके लिए क्या करेंगे, आ, हम चलते हैं हमारे app dot J S X file पे। यहाँ पे मैं चलूँगा, मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करने जा रहा हूँ, मैं लिख देता हूँ टू डू करके, ठीक है। मैं खाली टू डू लिख के छोड़ दे रहा हूँ। अभी मैं ये एज्यूम कर रहा हूँ कि मैं अब एक टू डू कंपोनेंट्स क्रिएट करूँगा। तो सोर्स मैं चलता हूँ यहाँ पे कंपोनेंट, एक न्यू फाइल जिसका नाम है to do dot J S X, ठीक है। एंड यहाँ पे export const your to do application, right, इस तरीके से। And here we have a return keyword and then ये जो कोड है मैं पेस्ट कर दे रहा हूँ, दिस इज इट. सो अब आप देख सकते हो कि मैंने एक न्यू कंपोनेंट क्रिएट की टू डू नाम से, उसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं किया गाइस, ये सब बेसिकली आप कह लो जे एस एक्स तो है, बट आप इसको एच टी एम एल ही समझ लो, मैं तो यही बोलूँगा। We have a div container, एक, एक और डीप है to do app, H one में मैंने लिखा to do list, we have a div जिसको रो दे रखा है, we have a form जिसमें we have a input field and then we have a one button and then we have this U L जिसको एक आईडी दे रखी है। बेसिकली इसके अंदर हमारे वो वन बाय वन लिस्ट आएंगे, वो तो जब हम आएंगे कैसे डेटा एक्सेस कर सकते वो कल के वीडियो में बताऊंगा वन बाय वन दिखा के, बट फिलहाल अभी इतना मैं करता हूँ।
एंड uh, एक सेकेंड, मैं अगर यहाँ चलता हूँ तो क्या कुछ भी नहीं दिख रहा बाय द वे, ठीक है। यहाँ पे मैं चलूँगा, इसको मुझे control space and then import करना पड़ेगा इस तरीके से, ठीक है। एंड अगर सिर्फ एक ही एप्लीकेशन है तो क्यों फालतू का और नाटक करना, इसको भी आप हटाओ एंड इस तरीके से रख सकते हो कुछ, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, सो गाइस अभी आपको कुछ दिख नहीं रहा है, इट्स फाइन। वैसे अबाउट का क्या काम है यहाँ पे, ठीक है, कुछ दिख नहीं रहा है ना, एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं चलता हूँ, we have this index dot C S S, इसको हटाता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी सी एस एस पहले से ही भरे पड़े हैं, ठीक है। मैं जस्ट कॉपी पेस्ट कर दे रहा हूँ। अब मैंने कॉपी पेस्ट इसलिए किया गाइस क्योंकि मैं already world best C S S course पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। इससे बेस्ट सी एस एस कोर्स आपको कहीं मिल जाए तो मुझे बताओ गाइस, मैं नाम बदल देना आप, इतना मैं गारंटी दे सकता हूँ। ग्यारह घंटे एंड देन ऑलमोस्ट सत्रह घंटे का ये मज़ा आ जाएगा। So control S save app dot C S S को मारो गोली, इसको हटाओ, ठीक है। ऑल राइट, देख तो कुछ भी नहीं रहा है, क्या हो गया एक बार देख लेते हैं। Can not access add task before initialization, okay, add task before initialization, all right, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो पार्ट है, देखो मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, fat arrow function, and fat arrow function में ये एक प्रॉब्लम होता है कि पहले आपको फंक्शन को डिफाइन करना है एंड देन बाद में जाके आपको उसको यूज़ करना है। अगर आप नॉर्मल ट्रेडिशनल फंक्शन यूज़ करते तो ये होस्टिंग की मदद से बहुत ईजिली कर सकते थे, but fat arrow function hoisting को सपोर्ट ही नहीं करेगा, है ना। सो uh, ये कर देता हूँ, तो अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, या अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सो या गाइस देखो कितना प्यारा मुझे दिखाई दे रहा है टू डू लिस्ट एंड मेरा बन के रेडी <laughs> राइट, ऐसा कुछ था नहीं यहाँ पे। एंड डोंट वरी, यहाँ पे आप देख सकते हो मैं इस तरीके से कर दे रहा हूँ। आप चाहो तो इसको पॉज कीजिए, Source Code में बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ, ताकि आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसा नहीं भाई फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ, ज्ञान भी फ्री में ले लिया, Source Code फ्री में निकल लिए, अरे भाई ये कैसे बात हुई? कोई कुछ इतना आप मेहनत करके आपको सिखा रहा है, बाहर इंस्टीट्यूट में लाखों चार्ज करते, एक लाइक तो कर दो, सब्सक्राइब तो कर दो, आपका थोड़ी कुछ जाएगा उसमें, लेकिन एटलीस्ट मुझे थोड़ा मोटिवेशन आएगा, ठीक है। तो कुछ मेरा इतना काम हो गया। अब कल की वीडियो में ये बताऊंगा जो भी टास्क आप ऐड ऐड कर रहे हो उसको आप कैसे यहाँ पे वन बाय वन एक के साथ एक नीचे दिखा सकते हो एंड कैसे आप स्टोर का डेटा को in your React application access कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा, कल की वीडियो को आप मिस नहीं कर सकते एंड प्रीवियस वीडियो को चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक कीजिए। आपको कैसा लगा let me know in the comment section, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिएगा। मिलता हूँ कल की वीडियो में। And guys our next target is seven lakh subscriber, so अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.